एक तरफ भारत जहां विश्व में चीन को पछाड़ कर नंबर वन आबादी वाला देश बन चुका है, तो अब वो दिन दूर नहीं जब बिहार की आबादी भी साल 2036 में 30 प्रतिशत बढ़ जाएगी। जी हां, एक आंकड़ा सामने आया है जिसमें ये बताया गया है कि देश में 13 साल बाद हर सातवां व्यक्ति बिहारी होगा। 2036 तक बिहार की आबादी 30 प्रतिशत बढ़ने वाली है। कुल पॉपुलेशन में राज्य की हिस्सेदारी 14.5 प्रतिशत होने वाली है। देश और दुनिया में लगातार बढ़ रही आबादी विश्व के लिए चिंता का विषय है। यही कारण है कि हम हर साल ग्लोबल पॉपुलेशन इश्यूज को लेकर अवेयरनेस बढ़ाने के लिए 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाते आ रहे हैं। आज के दिन का मुख्य उद्देश्य जनसंख्या से संबंधित मुद्दों को लेकर लोगों को जागरूक करना होता है, समाज को जागरूक करना होता है। अगर बात करें बिहार की तो 2018-19 के सरकारी आंकड़ों के मुताबिक यहाँ की जनसंख्या अभी 12 करोड़ से ज़्यादा है। वहीं प्रजनन करीब 2.9 डिग्री है। आपको बता दें कि नेशनल कमीशन ऑन पॉपुलेशन की रिपोर्ट कहती है कि 2036 में देश की आबादी एक सौ बावन दशमलव दो करोड़ हो जाएगी, जिसमें बिहार की हिस्सेदारी 14.5 प्रतिशत होगी, जो महाराष्ट्र को पीछे छोड़ के यूपी के बाद दूसरा सर्वाधिक आबादी वाला राज्य बनने वाला है। यानी देश में हर सातवां व्यक्ति बिहार से होगा। तब जनसंख्या का घनत्व चार सौ तिरसठ व्यक्ति प्रति किमी हो जाएगा। 2036 में रिपोर्ट के मुताबिक बिहार के क्षेत्रफल चौरानवे लाख एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर के हिसाब से अभी प्रति व्यक्ति नौ हजार पाँच सौ तिरासी वर्ग फुट जमीन है, जो आज से 14 साल बाद सिमट कर छह हजार नौ सौ उनहत्तर वर्ग फुट रह जाएगी, क्योंकि तब तक बिहार की आबादी 30 प्रतिशत बढ़ने वाली है। 2036 में बिहार का जनसंख्या का घनत्व एक हजार पाँच सौ अठहत्तर व्यक्ति प्रति वर्ग किमी होगा। 2011 की जनगणना के अनुसार यह आंकड़ा 2022 में 1106 था। 2011 में बिहार की मीडियम एज 19.9 साल थी, यानी यह वर्ग आयु जिसके नीचे आधी और उसके ऊपर आधी आबादी है। अगले 15 साल दशक में मीडियम एज 28.1 साल होगी। बिहार आज भी सबसे युवा आबादी वाला राज्य है, तब भी बिहार देश का सबसे युवा आबादी वाला राज्य होगा, क्योंकि तब देश की मीडियम एज 34.5 साल होने वाली है। बिहार में 2011 में प्रति हजार पुरुष 918 महिलाएं थीं, जो 2036 में 935 हो जाएंगी। हालांकि 2019-21 के नेशनल हेल्थ सर्वे की रिपोर्ट के अनुसार पहली बार भारत की कुल आबादी में 1000 पुरुषों पर महिलाओं की संख्या 1020 हो गई है। 1921 में Bihar, झारखंड सहित ओडिशा एक था, तब राज्य का क्षेत्रफल दो दशमलव आठ नौ लाख प्रति किलोमीटर था। तीनों राज्यों की संयुक्त आबादी तीन दशमलव सात नौ करोड़ से ज़्यादा थी, तब Bihar की जनसंख्या करीब दो दशमलव एक पाँच करोड़ आ गई थी। अब बीते 102 सालों में राज्य की आबादी करीब 12 करोड़ हो गई है। अगले डेढ़ दशक में देश में Bihar दूसरा सबसे बड़ी आबादी वाला राज्य होने वाला है। कुल आबादी में 14.5 प्रतिशत लोग Bihar के होंगे। Bihar से अधिक 19.2 प्रतिशत यूपी की हिस्सेदारी होगी। अभी महाराष्ट्र देश में सबसे अधिक आबादी वाला राज्य बना हुआ है। तो अब 2036 में Bihar की आबादी 30 प्रतिशत बढ़ने वाली है और देश में 13 सालों के बाद देश का हर सातवां व्यक्ति Bihar का होगा।